dd academy में आप सबका स्वागत है। चलिए आज एक बहुत ही अहम चीज को करते हैं, सहज वर्गमूल। मैंने इसके सामने सहज वर्ड को इसलिए लिखा, इजी इसको लिखा, क्योंकि आप किसी भी नंबर के, चाहे वो 2 संख्या हो या 10 संख्या हो, आप केवल एक ही विधि से आप स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं, चाहे वो perfect square हो चाहे वो non perfect square हो। और उस वक्त जो लगेगा केवल 6 सेकेंड लगेगा, अगर आपके हाथ में थोड़ा सा स्पीड है, नहीं तो 2 सेकंड और बढ़ा लीजिए, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं होने वाला है। इसलिए इस विधि को कृपया ध्यान देके देखें, सुनें, क्योंकि ये विधि आपके YouTube में आने वाले हर विधियों से एकदम अलग है। क्योंकि और इसका महत्व इसलिए है कि चूंकि आप एक ही विधि से आप सारे को कर सकते हैं तो फिर आपको प्रॉब्लम होता भी नहीं है। और आगे एक चीज को आप जान लें कि अगर कोई बैंक की एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो अप्रोक्सीमेशन के लिए तो ये संजीवनी सुधा की तरह काम करेगा, इतना डीडी का वादा है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो पहले हम पहले सवाल को देखते हैं। पहला सवाल देखिए, 1023 1023 का स्क्वायर रूट निकालना है। तो देखिए हम 1023 को कैसे लिखते हैं। देखिए ये विधि जो है, ये 1023 2 2 3 के बाद एक लाइन खींच देना, it's a most easy विधि। मतलब ये यहाँ तक तो आपको सारे के सारे आपके YouTube में मिलेंगे, लेकिन यहीं से हम अलग हो जा रहे हैं। कैसे अलग हो जाना है जरा इसे देखिए। हमारे सामने 10 है, 10 का मतलब है कि ये 10 है, तो हम देखते हैं कि पहाड़ा पढ़ते हैं, वर्ग का पहाड़ा, 2 दूनी 4, 3 तिहाई 9, 4 चौके 16, 16 जा नहीं सकता, 9 जाएगा, तो हम 3 लिखे और 0 लिखे। देखिए यहां से हम अलग हो गए हैं, आपके दूसरे विधियों से के तरह नहीं है ये, तो इसे जरा ध्यान से देखेंगे। तो 1023 से हमने क्या किया, 30 का स्क्वायर किया तो 900 हुआ, 900 को घटा दिया, 900 को जैसे घटा दिया तो हमें 123 मिल गया। चलिए हम आगे फटाक से बढ़ते हैं। 30 के घर का स्क्वायर हमारा हो चुका है, तो उसके बाद वाला कौन सा घर होगा, 31 का होगा। तो देखिए 31 को हम क्या करते हैं, 2 से गुणा करके -1 करते हैं। तो चलिए करते हैं, 31 दूनी 62, 62 से 1 गया तो 61 हुआ। तो हम जानते हैं 123 से तो 61 घटाया जा सकता है, तो बड़े आराम से हम 123 के नीचे 61 लिख देते हैं। चलिए घट गया। अब है कि अब भी देखो 62 बचा हुआ है, 62 मतलब बड़ी संख्या है, तो फिर मतलब एक बार और देने की कोशिश करते हैं। तो 31 का घर हो गया तो 32 के घर में जाएंगे, तो 32 को फिर 2 से गुना करके -1 करेंगे तो 63 होगा। अब देखिए 63 जो है 62 से बड़ी है, तो अगर घटाना भी है तो ये एक बार तो नहीं जाएगा, एक से कम बार जाएगा, तो कितना बार जा सकता है। तो इसके लिए जरा ध्यान से देखेंगे, 63 से 62 जो है कितना कम है, एक कम है। तो एक कम है तो बराबर क्या है कि अगर हम 6 पे खाली कंसंट्रेट करते हैं तो 6 या कम 6 मतलब 0.6 मतलब अगर हम 1% लेते हैं तो ये 63 जा सकता है। 2% होगा तो कितना होगा, 2% मतलब है 6 दूनी 12, मतलब 1.2 समथिंग हो जाएगा। घटाना है केवल 1। तो देखो हमें अप्रोक्सीमेशन कर रहे हैं, हमें तो पता है 0.9 के बाद 7 और 8 के बीच में कोई संख्या आएगा, तो मैं यहाँ 7 भी ले सकता हूँ, 8 भी ले सकता हूँ। देखिए हम अप्रोक्सीमेशन की मेथड कर रहे हैं, यहाँ 100% एक्यूरेसी नहीं चाहिए। तो नेचुरली ये इस विधि में यहाँ एक्यूरेट भी निकाल सकते हो। आगे हम चल के दिखाया है मैंने कि एकदम एक्यूरेट कैसे निकाल दिया जाता है, लेकिन यहाँ मैं एक्यूरेट की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल इतनी बात कर रहा हूँ कि अप्रोक्सीमेट में हम कहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो अगर आप एक बार देख के 0.1 लेस करते हैं तो ये 99 वो भी कहीं चलेगा। क्या क्या 0.9 ही आपके पास मेन है, इसके बाद ये तो आपके ऑप्शन आपको पकड़ा देता है। तो फिर क्या हुआ देखिए 30 और 1 31 और 0.9, 31.9 आप बड़े प्यार से 8 और बढ़ा दिए चुके हो, 98 लिखे हो, ये 97 भी हो सकता है, हमें भी पता नहीं है, मैंने 1023 का कभी स्क्वायर रूट करके देखा नहीं है, हम इस विधि पे ही आ रहे हैं। तो इसके लिए मतलब है 31.98 या 7 व्हाटएवर, या इसके बीच की कोई वैल्यू हो सकता है। तो हम इस पे इतना हो जाता है कि यस चलो। तो देखिए एक बार फिर से कर लेते हैं। क्या किया था हमने, 1023 था, 1023 को इसमें लाइन खींचा, 10 हुआ, 10 में क्या किया, 3 का पहले हमने पहाड़ा पढ़ा, स्क्वायर का पहाड़ा, वर्ग का पहाड़ा, तो 3 3 9 होता है, तो हमने 30 लिख दिया, क्योंकि ये 23 के लिए एक शून्य हम लेके आते हैं। 30 हुआ, 30 को अगर हम स्क्वायर करेंगे तो 3 3 9 और एक शून्य अगर वर्ग जब करेंगे तो 2 शून्य में चेंज हो जाएगा 900। 1023 से 900 घटाया तो 123 हुआ। अब हम जानते हैं 30 तक जा चुका है, अब 31 तक जाएगा क्या नहीं, तो 31 को 2 से गुना करके -1 कर दिया तो 61 हुआ, तो देखो एक बार चला गया, फिर बच गया 62। हम जानते हैं कि 32वां बार जाएगा कि ना, देखने के लिए हम क्या करते हैं, 32 को 2 से गुना करके -1 करते हैं तो 63 होता है। हमें लेस करना है 62, तो मतलब हम ये सोचते हैं 63 का कितना परसेंट जो होगा 62 होगा, तो 63 चूंकि एक का खाली डिफरेंस है इतना तो समझ में जाता है, 0.9 तो होगा ही, और ये 8 भी लेते हैं। क्यों लेते हैं, 63 को अगर हम 12 से गुना करते हैं, सॉरी 2 से अगर गुना करते हैं तो ये 1.26 होता है, तो 1 के बाद 0.26 बहुत छोटी संख्या है, इसके लिए हमने 2 घटा दिया 100 से तो 98.98 लिखा, तो बराबर 31.98। यहाँ पे 8 के साथ नीचे भी आप हो सकता है, इसके लिए अगर हम अप्रोक्सीमेशन में लें तो 31.9, बाद बाकी का संख्या हम ऑप्शन से भी ले सकते हैं। चलिए हम आगे बढ़ के इस बात को और देखते हैं। अब नेक्स्ट सवाल पे जाते हैं। जैसे 746 है, देखिए वही विधि करते हैं, 746, 46 के बाद लाइन खींच दिया, 7 है, हम जानते हैं 2 दूनी 4, 3 3 9, 2 के बाद देखिए शून्य ला सकते थे, लेकिन अगर 0 लाते तो भी होता, कोई प्रॉब्लम नहीं था, ये थोड़ा सा बड़ा हो जाता। लेकिन हम चूंकि 25 का स्क्वायर हमें जानते ही हैं 625 है यार, तो हम 625 सीधा सीधा लिख देते हैं, कोई ज्यादा मगजमारी नहीं करते हैं। 746 से 625 घटाया 121वां। अब 121 अब 25वां घर हो गया तो क्या होगा, नेक्स्ट घर क्या होगा, 26 होगा। 26 को 2 से गुणा करके -1 करेंगे। देखिए पहले भी वही किया था, और ये एक लाल में लिखा मतलब एक बार जा रहा है, तो 26 दूनी 52, 52 में से एक गया 51, 51, 121 से 51 लेस कर दिया 70 हो गया। अब देखते हैं 70 है और हम फिर 27 को 2 से गुना करके -1 करते हैं तो 53, तो मतलब ये भी चला जाएगा। तो 70 से 53 ले गया, अब 17, 17 जैसे दिख गया हमको समझ में आ गया, तो अब तो ये जाने वाला है नहीं, अब जो भी जाएगा दशमलव में जाएगा। तो देखो ये 25 और 26 और 27 तो समझ में आ गया। अब हम क्या करते हैं 28, लेकिन हम जब चल जब रहे हैं तो 28 का ही घर लेते हैं, दशमलव में जाने के लिए भी 27 के बाद वाला ही घर लेते हैं 28। देखो 28 गुना 1, यहाँ एक चीज गलती हो गया, ये मिस्टेक है यार, ये 28 गुना 2 माइनस 1 होगा, प्लीज इसको बियर करना, इसको समझ लेना यार। 28 गुना 2 माइनस 1 है, ये 50 क्या कहते हैं 5 होगा, जो भी है। लेकिन आप इसको क्या चेक 27 इंटू 2 माइनस 1 होगा, यहाँ भी 28 इंटू 2 माइनस 1 होगा। इसे आप सुधार लें तो 28 से 2 को गुणा करेंगे 56, 56 से 1 घटाएंगे तो ये क्या होगा 55। अब देखिए 55 को कितना से गुणा करेंगे तो 17 होगा। तो हम 5 पे पहले ध्यान देखते हैं, 3 पचे 15 होगा और 3 6 18 का 8 अगर होगा तो 15 के साथ अगर हम यहाँ 5 है, सॉरी 3 पचे 15 का 5 और 3 पचे 15 और 16, मतलब 16.5, 165 मतलब 16.5, यहाँ 17 है, तो मतलब हम बड़े आराम से 0.3 से जा सकते हैं। तो हमने ये 0.3 लिख दिया, तो 25 2 27.3। मैं जानता हूं कि जिनके दशमलव में प्रॉब्लम है, प्लीज मेरे बेसिक के दशमलव के क्लास में आप ज्वाइन कर लें, 100% फ्री है, तो ये बड़े आसानी से समझ में आ जाएगा, ये कोई लंबी चौड़ी नहीं है। अब देखिए ये मैंने इतना भी करने की जरूरत नहीं होता है, ये तो मैं आपको समझाने के लिए कर रहा हूं, अदरवाइज जान लें इतना भी डिटेल लिखने की जरूरत नहीं है, जो हम आगे के करते भी जाएंगे। अब चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अब आते हैं 972 का। अब देखिए 972 का सेम प्रोग्राम है, सेम चीज है, हमने बीच में से लकीर खींच दी, 72 के बाद दो संख्या के बाद लकीर खींचते हैं, खींच दिया। अब हम जानते हैं 3 जो है 3 3 9 होता है, हम हर कोई जानते हैं। 3 का अगर स्क्वायर स्टैंजा पढ़ेंगे तो it will be the 9, और चूंकि उसके बाद दो संख्या के लिए हम क्या करेंगे, एक जीरो लेके आते हैं, हम पहले भी लाते हैं 900, तो 900 हो गया। 972 से 900 लेस कर दिया तो 72 हुआ।
अब हम जानते हैं 30 का घर चला गया, लेकिन 72 है मेरा, 30 में 31 भी तो जा सकता है, इसमें दिख रहा है। तो फिर हम क्या करेंगे, 31 तो, लेकिन हम इसको लिखते हैं दूसरे तरह से, 31 गुना 2 माइनस 1, देखिए पहले भी हमने किया था। तो क्या होगा, 31 को 2 से गुना करेंगे 62, 62 से 1 घटाएंगे तो 61 होगा। एक बार जाएगा, इसके लिए लाल से हमने 1 लिख दिया, यहाँ 61 लिख दिया। अब 72 से अगर 61 को लेस करेंगे तो दोस्त कितना होगा, 11 होगा। अब हम नेक्स्ट घर में कितना पॉइंट में जाएगा, ये तो समझ में आ गया, ये पूरा तो जाएगा लेकिन पॉइंट में जाएगा तो नेक्स्ट घर तो जाना ही पड़ेगा। 31 के जगह 32 घर लिया, 32 को 2 से गुना करके -1 किया तो 32 दूनी 64 हुआ, 64 से 1 लेस किया तो 63। अब देखिए 63 को कितना से गुना करेंगे तो 11 होगा। वेरी सिंपल है, 63 को अगर 2 से गुना करेंगे तो 126 आएगा। 126 मतलब हम दो संख्या अगर आगे का लेते हैं तो 12 आएगा, यहाँ 11 चाहिए। तो हम जानते हैं कि तब हम खाली क्या करते हैं, इस संख्या को देखते हैं और इसको देखते हैं। <clears throat> तो सीधी सी बात है, अगर हम 6 को कितना से गुणा करेंगे तो 110 के नीचे आएगा। तो 17 छक कितना होता है, 17 छक 102 होता है। 18 छक जो है वो आपका बड़ा हो जाता है, तो हम 18 छक को नहीं लेंगे, हम कितना लेंगे, 17 छक को लेंगे। 17 छक को लेंगे तो क्या होगा, 31.17। तो देखिए अगर 1 ही आता तो यहाँ पे हो जाता, हमने थोड़ा सा ज्यादा ले लिया, 31.17 हो गया। तो ये हमारा 972 निकल गया। अब देखिए इसको और भी थोड़ा छोटा करना होगा, तो इसके लिए चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा दूसरी विधि भी हम लगाएंगे, वो क्या है कि नीचे का जो हम सब्सट्रैक्शन कर रहे थे उसको छोटा कर लेंगे कि और तेजी के साथ हम कर सकें। तो इसके लिए आप देखिए इधर हमने क्या लिखा है, 4 संख्या लिया है, 4 5 6 2। अब देखते हैं 62 के बाद वो लाइन खींच दिए जैसे पहले मैंने बोला था। अब 45 है। अब हम वर्ग का पहाड़ा पढ़ेंगे। तो वर्ग का पहाड़ा एक ही संख्या को डबल करके गुना करना पड़ता है। 50 25, 6 6 36, 7 7 49। हमारे पास 7 7 जब 49 होता है, यहाँ 45 है तो हम जा नहीं सकते हैं। उसके एक घर नीचे क्या है, 6 है, तो हम क्या करते हैं, 6 6 36। और चूंकि ये दो संख्या इसके लिए यहाँ एक जीरो डाल दिया तो कितना हो गया, 60 हो गया। 60 का स्क्वायर किया तो 3600 हो गया। अब 4562 से 3600 को घटाया तो 962 हुआ। अब देखिए इसको जो है इसके बाद ये अब भी मैं जानता हूं कि 60 के बाद भी जाएगा, कितना घट जाएगा पता नहीं है। उसको पता करने के लिए क्या करते हैं, अब जरा ध्यान दीजिए, 60 को वही जो 2 से हम गुना करना था यहाँ पे 2 से गुना किया तो 120 हो गया। अब 120 जब हो गया, अब 120 से हम कितना बार दे सकते हैं, देखिए 12 है, 12 अटे 96 होता है या 96, तो यहाँ 0 भी है तो हम जानते हैं कि 12 का 8 से गुना करके 960 आराम से चला जाएगा। लेकिन याद रखेंगे हम एक संख्या कम लेंगे, क्यों कम लेंगे वो आपको समझ में आएगा।
हम 7 लेते हैं तो 7 बारह 84, देखिए 840 लिख दिया, बहुत सिंपल है, ये आपको समझ में आ गया। प्लस देखिए ये 7 का हम स्क्वायर करके 49 यहाँ लिखते हैं। हमने क्या किया, 7 का स्क्वायर करके 49 लिखा। अब 840 ऑफ 849 को जोड़ा तो कितना हुआ, 889। अब 962 से 889 लेस किया तो 73 हो गया। तो देखिए 60 और 7 67 तो हमें समझ में आ गया, लेकिन अब हमें पॉइंट में भी निकालना है और ज्यादा एक्यूरेसी हमें चाहिए। तो हम क्या किया, वही विधि है, 67 तो हो चुका है तो 67 इंटू 2 माइनस 1 तो हो गया 133। अगर देखिए यहाँ अगर हमें 60 एक्चुअली अगर देखा जाए तो ये 68 इंटू 2 भी लेते थे, इसमें कोई डिफरेंस नहीं आता है, तो ये 135। तो फिर हमारा क्या हुआ, ये 0.5 निकल गया। क्यों? क्योंकि अगर आप 133 अगर है, ठीक है ना, 13 है, 13 छक कितना होता है, 78 होता है, यहाँ से 73 है तो 13 पचे 65 है, तो नेचुरली 5 बार तो जाएगा। जाने के बाद अगर जो बचता है उससे करते हैं तो 4 आता है। ये मैंने जानबूझ के किया हुआ है, आप नहीं भी करते हैं तो चलेगा। फिर क्या होगा, 67.5 आ गया। देखिए अप्रोक्सीमेशन में दशमलव के बाद एक संख्या अगर होता है वो सफिशिएंट होता है। जब हम अप्रोक्सीमेशन करेंगे उसमें कुछ और ट्रिक्स हम लगाएंगे तो देखेंगे ज़्यादा मगजमारी करने की कोई ज़रूरत नहीं होता है। और आप समझ सकते हैं कि ये 4 संख्या 5 संख्या के ऊपर कभी आता नहीं है। हम तो आज 8 9 संख्या सारा सब कुछ को करेंगे हम। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर इसके लिए। अब आते हैं 5 संख्या पे। चलिए 1 4 7 5 6, जो दिल में आए ले लेना दोस्त, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो 1 4 7 और 5 6, 5 6 के बाद लकीर खींच दिया। अब 147 हुआ। 147 को मेरे को स्क्वायर का पहाड़ा पड़ना है तो आपको तो आना चाहिए। 9 9 81 हुआ, 10 10 से 100 हुआ, 11 11 हुआ 121 हुआ, 12 12 हुआ 144 हुआ, 13 13 हुआ 169 होता है, तो हम 12 का स्क्वायर पे ही जाएंगे 144, ठीक है। और क्या है, चूंकि उसके बाद 2 संख्या है यहाँ के बाद, इसके लिए 1 0 डाल देंगे और स्क्वायर लिख दिया, तो 12 12 हुआ 144 और 1 0 के स्क्वायर होगा तो 2 0 बढ़ जाएगा। अब इसमें से अगर घटाते हैं तो घटने के बाद होगा 356। अब देखिए फिर वही 180 को 2 से गुना कर दिया 240। अब 240 को जब हम देते हैं तो कितना बार जाएगा, एक बार जाएगा। और 240 के बाद एक जो है, जो एक बार गया उसका क्या होगा, इस एक का स्क्वायर होगा, तो स्क्वायर भी होगा तो एक ही होगा, तो 240 प्लस 1 241। अब 356 से हमने 241 घटा दिया। जो पहले हर बार देखो एक ही चीज कर रहे हैं, कहीं कोई अंतर नहीं है इसमें। अब घटाया तो 115 हुआ। अब तो हम तो समझ गए कि 241, 120 और 1 121 बार जा चुका है।
अब 122वां बार भी जा सकता है, तो उसको देखने के लिए 121 को ही 2 से गुना -1 कर दिया, तो 121 को 2 से गुना किया तो क्या हुआ, ये 242 हुआ, 242 से 1 घटाया तो 241। देखिए ये भी गुना बहुत ही सिंपल है। ये सब आप अगर सोचेंगे कि सर ये कैसे करेंगे तो आप बैंक का एग्जाम करने के नहीं कर सकते हैं। ये बहुत ही आराम से मुजबानी होना चाहिए। 12 दूनी 24, 2 एकम 2, 242 -1 241। अब जरा देखते हैं 24 से 115 कितना बार जाता है भैया, तो देखिए यहाँ का केवल 2 संख्या उठा रहा हूँ, इधर का 3 संख्या उठा लिया, तो 24 चौके कितना होता है, 24 चौके आपका 96 होता है, 24 पचे कितना होता है, 120 होता है। अब देखिए 120 तो नहीं जा सकता, तो हम जानते हैं 0.4 तो जाएगा ही, हम 121.4 लिख दिया। मैंने फिर से बोलता हूं कि हमें एक संख्या दशमलव के बाद आ जाने के बाद हमें अप्रोक्सीमेशन के में नहीं आता है, और अगर एकदम एक्यूरेट चाहिए तो इसी विधि में निकलता है। वो जब हम सिंप्लीफिकेशन में जाएंगे जहां एक्यूरेट चाहिए वहां पे मैं इसको बताऊंगा, क्योंकि अभी ये अगर आपके क्लियर हो जाता है तो वो भी आपको बड़ी जल्दी क्लियर हो जाएगा। अब हम आगे आते हैं, अब आते हैं जरा 5 संख्या का लेते हैं यार, 93427। चलो इसको लिख दिए भाई, 27 के बाद फिर हमने लाइन खींचा। अब हम 934 है, हम 3 का तो जानते हैं कि 3 3 9 होता है, पहले इसी संख्या को हम देखते हैं पहले, तो हम जानते हैं क्या कि अगर 9 के बाद कितना संख्या है, देखो 1 2 3 4, तो मतलब ये 4 के लिए हमें कितना शून्य लेना होगा, 2 शून्य लेना होगा, ये जरा ध्यान दे देना यार। तो फिर 300 का स्क्वायर कितना होगा, 9 के बाद 4 शून्य हो गया। अब जब लेस किया तो कितना हुआ, 3427 बचा। अब हमें क्या करना है, 300 का दुगुना करना है, तो ये देखो 300 का दुगुना 600 से हम भागा दे रहे हैं, तो सीधी सी बात है 600 से 5 बार तो जाएगा, 6 पचे 30, 6 बार नहीं जाएगा कि 6 छके 36 हो जाएगा, यहाँ 34 है, तो हम 5 बार दे दिए। तो 600 को 5 बार गुना किए तो ये 3000 हुआ। फिर प्लस क्या होगा, इसका स्क्वायर करना होगा। देखो एक ही चीज बार बार कर रहा हूं मैं, 3000 के साथ 25 जोड़ा, अब 3025 को 3427 से लेस कर दिया तो कितना हुआ, 402 हुआ। अब हम 300 और यहाँ 5, 305 घर तो कर चुके हैं। 305 के बाद कौन सा घर आएगा, 306 घर आएगा। तो 306 घर में कहाँ तक जाएगा देखने के लिए इंटू 2 माइनस 1 किया तो क्या हुआ, 306 को 2 से गुना करेंगे तो 612 होगा, 612 से 1 घटाए तो 611। अब देखो 611 जो है ये कितना में जाएगा, हम देखो भागा दे रहे हैं तो अगर इधर 6 देखते हैं, इधर 40 देखते हैं, तो हम देखते हैं 6 छके 36, 6 सते 42, तो हम तो जानते हैं 6 बार जाएगा, 7 बार तो हर किसी भी हाल में नहीं जाएगा, तो हम खाली 6 लिखते हैं। बाद में अगर आप देखते हैं कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, अगर और अगर थोड़ा सा करते हैं तो आपको देखेंगे कि 5 बार और जाएगा। लेकिन फिर मैं वही बोलता हूँ 305.6 ही सफिशिएंट है अप्रोक्सीमेशन के लिए। और ये फटाफट करके नाहक आप उसके चक्कर में नहीं रहिए, वो केवल आपको सिंप्लीफिकेशन के वक्त में होगा, तो उसके साथ थोड़ा सा एक प्रोसेसिंग होता है जिसको करने से ही हो जाता है। अब चलिए आगे आते हैं। अब आते हैं 6 संख्या लेकर, 134292।
अब वही विधि है, लेकिन थोड़ा सा और भी जानना है हमें। हम 92 के बाद यहाँ लिखे, देखिए यहाँ पे 13 है, 3 3 9, 4 चौके 16। हम जानते हैं 4 बार नहीं जाएगा, 3 बार जाएगा। 3 बार करते हैं तो यहाँ 9000 होता है। 9000 और 13,000 में जाएगा 50% का डिफरेंस होता है दोस्त। तो हमें एक बात तो समझ में आता है। तो फिर क्या होता है, ये जो ये है बड़ा लंबा चौड़ा हो जाता है। तो हम इसके लिए क्या करते हैं, हम देखते हैं कि 35 का 35 कितना होता है। अब 35 को 35 का अगर स्क्वायर निकालना होता है, आप शायद जरूर जानते हैं, 5 को 5 से गुना करके पहले 25 लिखते हैं। पहले क्या करते हैं, 35 का स्क्वायर मतलब 35 गुना 35, फिर से बोलता हूँ 5 से 5 गुना करके 25 लिखते हैं, फिर यहाँ एक जोड़ देते हैं तो ये क्या हो जाता है, 4 हो जाता है। 4 को 3 से गुना करते हैं 12, बस हो गया। तो ये 1225, 35 का स्क्वायर मतलब 1225। देखिए ये विधि उसी में लगता है उन दो संख्याओं में जिसके अंत में 5 होता है, मतलब ये आपके 15 में लगेगा, 25 भी इसी तरह से गुना किया सकता है, 35 भी इसी विधि से गुना हो सकता है, 45 भी होगा, 55 भी होगा, 65 भी होगा, 75 भी होगा, 85 भी होगा, 95 भी होगा। इसी विधि में आप कर सकते हैं। तो नेचुरली इसको फिर से देखते हैं, 5 को 5 से गुना किया 25, 3 में 1 जोड़ दिया 4, 4 को 3 से किया 1225। तो हम समझ गए कि 35 जो है, 35 का स्क्वायर होता है 1225, ऊपर है 1342, आराम से चला जाएगा। और बाद में 1225 लिखने के बाद भी दो घर बच जाता है, तो उसके लिए एक शून्य डाल दिया, क्या एक शून्य डालेंगे तो यहाँ दो शून्य आ जाएगा, जो पहले भी हमने बोला है। तो 350 का स्क्वायर हो गया, तो हमने लिख दिया 12, ये 1225 डबल शून्य लिख दिया, अब घटा दिया, घटाने के बाद 11792 आ गया। अब हमें क्या है, हम जानते हैं 350 का दुगुना करके ये 700 होगा। अब 700 से भागा देना है। अब देखिए 700 से भागा देना है, दो शून्य यहाँ पे दो शून्य है, इधर 7 है, इधर 700 117 है। अब हम जानते हैं कि 16 सते कितना होता है, 112 होता है, ठीक है ना। 16 सते 112 होता है, 16 अठे जो है वो तो नहीं जाएगा, तो हम क्या करते हैं 16 बार हम देते हैं, मतलब 700 से करना है हमें, ठीक है ना। 17 बार तो नहीं जाएगा, 17 बार जाएगा तो वो 119 हो जाएगा, तो हम 700 से देते हैं, खाली 16 बार देते हैं। अब 16 को 7 से गुना किया 112 और 00 लिख दिया। ऐसा भी मत सोचिए कि ये गुना करना आपके लिए बहुत भारी होगा, बड़ा सिंपल हो जाता है ये सब गुना हो गया। और जो बचा 16, अब देखिए 16 का स्क्वायर तो आपको याद रखना ही होगा दोस्त, 16 का स्क्वायर बराबर 256 है। यहाँ पे भी आप ट्रिक्स लगाने की कोशिश ना करें, ऐसे तो ट्रिक्स तो लगेगा, ये भी बनेगा, लेकिन वो कहीं जमता नहीं है दोस्त। तो 16 का आपने स्क्वायर किया तो 16 का स्क्वायर 256 हुआ। अब 11,200 में 256 जोड़ दिया तो 11,456, 11,792 से 11,456 कर दिया, घटाया तो कितना बच गया 336। अब देखिए 350 और 16 मतलब कितना हो गया, आप 366 घर तक का स्क्वायर निकाल चुके हैं। अब 336 बच गया, ये 336 जरूर दशमलव में आएगा। अब देखिए करने के लिए क्या करते हैं, पहले 336 को 2 से गुना करके 1 से घटा देते हैं, ठीक है ना।
तो देखिए यहाँ पे भी थोड़ी सी गलती हुई है, ये 721 होना चाहिए था। तो जो भी है, तो ये तो हमारे टाइपिंग मिस्टेक है। लेकिन देखिए इस छोट या मजे की बात क्या है कि यहाँ पे जो गलती, यहाँ पे गलती नहीं हो कि इसके बाद वाले संख्या में कोई गलती भी हो जाए तो बहुत ज़्यादा फर्क आप पे नहीं गिरता है। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि 7 से अगर आपको 33 जाना है, ठीक है ना, तो 4 सते 28, 5 सते 35, तो 4 ही बार जाएगा, तो 4 सते 33 हमने 4 लेगा। बाद में मैंने निकाला था तो 6, ये भी शायद गलत हो सकता है क्योंकि ये गलत हो गया है, क्योंकि 6 दूनी 12, अब 6 दूनी 12, 13 का 3, हाथ में रहा 1, 3 दूनी 6, 1 7, ये जो होगा 732 माइनस 1 731 होना चाहिए था। ये गलती हो गया। लेकिन इस गलती से देखिए मजे की बात क्या है, मैं एक चीज को यह गलती हो गया है, ये जानबूझ के तो मैंने किया नहीं, लेकिन इस पे भी मैं एक बात बोलना चाहता हूं, ये आपके जो फिगर्स को जो है बहुत ज़्यादा टाल मोटल नहीं करता है। तो ये वो विधि है कि अगर ऊपर वाले ना करे कि आप कुछ ऐसी मिस्टेक कर दो जो ये थर्ड डिजिट पे गलती नहीं हो कि यहाँ गलती होता है, इससे आपका जो आंसर जो है अप्रोक्सीमेशन के आंसर में बहुत ज़्यादा कुछ भी अंतर नहीं आता है। आप हल्का सा पकड़ भी सकते हो, तुरंत एडजस्टमेंट ले लेते हो। तो चलिए हमने ये 5 संख्या का किया है, अब हम आगे चलते हैं, अब हम 6 संख्या का करते हैं, ठीक है। तो चलिए हमने तो कर किए ही जा रहे हैं, आप देख ही रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता इसमें। देखिए वही 46 पे डाला, अब 1793 है। देखो ये पहले 17 को देख के हम सोचते हैं कि 4 चौके 16। अब देखिए हम गिनते हैं 1 2 3 4 5 6, 4 चौके 16, ठीक है ना, 6 है हमारा। 16 अगर लिख देंगे तो कितना बचेगा, 1 2 3 4 बचेगा। तो ये 4 के लिए कितना होगा, 2 शून्य ले लेंगे, तो 400 को स्क्वायर कर दिया, ये हो गया, घटा दिया तो 19346। अब देखिए 800, देखो ये आगे भी जा सकता था। मजे की बात क्या है, ये आगे जा सकता था, मैं आपको 420 का भी करवा के मैं एडजस्टमेंट ले सकता था बहुत कम करके, लेकिन मैं एक ही विधि रखना चाहता हूं। इससे भले आपका 2 सेकंड ज़्यादा लग जाए, लेकिन एक ही विधि पे पड़े रहते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो देखिए हमने 400 का दुगुना किया 800, अब 800 से भागा देने जा रहे हैं। तो देखो 2 0 2 0 ये हो गया, 8 है, इधर 193 है। हमें ऐसे सोचना पड़ता है। तो हम जानते हैं 25 अठे तो 200 नहीं जाएगा, 24 अठे जा सकता है, लेकिन हमें क्या करता है, एक कम लेना पड़ता है, आपको भी पता है ना। तो हम 23 बार लेते हैं। क्यों 23 एक कम लेते हैं? क्योंकि आप जानते हैं इसका स्क्वायर भी जोड़ना पड़ेगा ना। ये स्क्वायर जोड़ने के बाद हो सकता है ये अगर हम यहाँ 24 लेते तो ये जोड़ने के बाद जो संख्या होता ये संख्या बड़ा होता, फिर हमें करना पड़ता। तो इसके लिए अच्छा है कि आप एक कम करके लो। तो एक कम कर करके लिया तो हमारा क्या हुआ, 23 को 8 से गुणा किया, 3 8 24 का 4, हाथ में रहा 2, 8 दूनी 16, 2 18 184 और 2 शून्य लगा दिया। और 23 का स्क्वायर देखो दोस्त, मैंने बोला ना 25 तक का स्क्वायर आपको याद करना होगा, क्योंकि बैंक के अगर एग्जाम देने चाहते हो तो ये तो काफ़ी ज़रूरी है। तो 23 का स्क्वायर बराबर 529 है। अब आप इसको जोड़ दिया तो 18,929 हो गया, लेस कर दिया तो 417 हुआ। अब 417 में आपको जाना है। अब जानते हैं बचा तो हुआ है तो आपको दशमलव में भी कितना जाएगा उतना तो एक बार देख के चलना है। तो आपने 400 किया और 23 किया है तो 423। अब नेक्स्ट वाला जानने के लिए क्या करेंगे, 423 को 2 से गुना कर दिया, 446 हो गया, 446 को 1 लेस कर दिया तो 846 हो गया, 846 को 1 लेस कर दिया तो 845 हो गया। अब देखिए 8 है, यहाँ 4 भी, 8 से आप देखते हो कि यहाँ 40 तो चला जाएगा लेकिन 1 रह जाता है और इधर 4 है। अगर 84 को आप 5 से गुना करते हो तो 4 5 20 का शून्य हाथ मेरा 2, 5 8 40 और 2 42 हो जाएगा, तो ये नहीं जाएगा, तो ये 4 बार भी जाएगा। तो 4 चौके 36 हुआ और ये सॉरी 4 8 32 हुआ और आपका 4 चौका 16 मतलब 33 होगा, मतलब काफी ज्यादा डिफरेंस उसके बाद रहेगा। तो आपने आप किया जब मैंने तो देखा कि 0.46 हुआ। फिर से दोहराता हूं मैं, अगर आप 423.4 भी लिखते हैं तो आप अप्रोक्सीमेशंस के मैथ को कर लेंगे, क्योंकि मैंने बोला हुआ है। लेकिन अगर फिर से बोलता हूं कि अगर आपको इसको मैथ को करना है तो इसके बाद भी थोड़ा सा इसका क्लियरली करना होगा, जिसको मैं अगले में बताऊंगा। अब आते हैं दूसरी एक संख्या पे, ये भी देखिए 6 संख्या क्या है, 526439। अब 39 पे कर दिया। अब देखिए 5264 है, 52 को पहले देखते हैं, 52 मतलब 7 7 49, 8 8 64, 7 बार जाएगा। अब देखो हमने 49 के बाद कितने 4 शून्य मतलब 4 जगह घर खाली है, इसके लिए हमने 2 जगह पर 2 घर यहाँ ले लिया, 700 का स्क्वायर कर लिया, 49 का हो गया या 4 शून्य हो गया, 4 जीरोज हो गए। अब इसको हमने लेस कर दिया तो 36439। अब देखो 7 का अगर ये करेंगे तो ये 14 होगा। फिर से मैं बोल दूं कि अब 14 अगर होगा तो ये 39 और 2 शून्य तो कट गई, मतलब आप नहीं देखेंगे, 14 364 है। तो सीधी सी बात है 14 20 का कितना होता है, अब मनी मन करते हैं, 14 20 280, 280 के साथ अगर 14 का आधा कितना होता है 140 70 होगा, 280 के साथ 70 जोड़ेंगे या 28 के साथ 7 जोड़ेंगे तो कितना होगा 35 होगा। यहाँ 36 है, यहाँ 35 है, बड़े आराम से चला जाएगा। तो हमने 25 को ले लिया, 35 को ले लिया और बोला यहाँ पे 24 तो लेना चाहिए था, आपने लिया, क्योंकि मैंने देखा कि 25 का 625 होगा। मनी मन ये सोचना पड़ता है कि 25 का 635 होगा, 25 होगा, क्योंकि ये 3 घर है तो 625 जोड़ेंगे तो 35625 होगा, ये आराम से चला जाएगा। तो इसके लिए हमने 24 नहीं लेके 25 लिया। ये क्यों लेता हूँ, जब 6 संख्या वाला होता है तब देखिए कि यह पूरा ही ले लेता है, क्या कि ज़्यादा फर्क नहीं डालता है। तो फिर हमने 35625 हुआ, अब इसमें से घटाया तो 814, और हम जानते हैं कि 725 घर तक का हम चल चुके हैं। अब 726 घर के जानने के लिए क्या होगा, 725 को 2 से गुना किया, -1 किया तो कितना हुआ, 725 का 1450, 1450 से 1 घटाया 1449 हुआ। अब ये 1449 814 का कितना है, सिंपली से अगर 1400 का हम आधा करेंगे, 1400 का आधा करेंगे तो 700 होगा या 800 है यार, तो मतलब 0.5 तो होगा ही होगा। और इसको हम आगे भी करेंगे तो आप देखेंगे अगर दशमलव का है तो उसके बाद 6 आएगा, लेकिन मैं केवल 725.5 में ही संतुष्ट हो जाता हूँ, क्योंकि मैंने फिर बोला है कि अप्रोक्सीमेशन में इसी से हमारा काम निकल जाता है, ठीक है ना। और आगे थोड़ा सा बताएंगे कि 6 को कैसे निकाला जाए तेजी के साथ, उसे हम फिर से बताएंगे। देखिए हम जहां तक बताना है, क्योंकि आप में कंफ्यूजन नहीं हो, कंफ्यूजन नहीं होने से एक ही चीज को बार बार देखिए, मैं 10 बार रिपीट कर रहा हूँ, 2 बार एक तरह का किया, फिर हल्का सा टर्न लिया, क्योंकि वो इसको इतने छोटे में करने के लिए जरूरत था जो 6 सेकंड में हो जाए, और इसमें बहुत सारे चीज को आपको लिखना ही नहीं पड़े। चलिए हम आगे की एक मैथ को देखते हैं। अब आते हैं, हम एक संख्या लिया 8 संख्या का, चलिए भारी भरकम ले लिया। अब देखिए इसमें जो संख्या भी लिया है वो भी क्या है, देखिए 9 से लिया हुआ है, मतलब ये 8 के बाद 9 के बाद आप समझ 92 है, थोड़ा सा बढ़ जाते हैं 8 घर, तो ये क्या हो जाता, ये आपके 9 घर का हो जाता। तो चलिए हम 84 की यहाँ से खींचे और यहाँ कितना संख्या है ये। अब देखिए यहाँ पे हम देखते हैं कि 9 9 81, यहाँ 92, 11 का डिफरेंस आ जाता है, तो हमें सोचना पड़ता है कहीं 95 तो नहीं जाएगा। चलिए हम 95 को 95 से कैसे गुना करते हैं, हमने पहले ही आपको दिखाया है। पहले 5 को 5 से गुना करेंगे 25 होगा, फिर 9 में 1 जोड़ देंगे 10 होगा, 10 को 9 से गुना करेंगे 90, 9025। तो हम देखते हैं कि 95 से 9025 होता है या 9234 है, तो बड़े आराम से चला जाएगा। तो हम पहले 95 लिखते हैं। अब 95 लिखने के बाद ये तो इसका 95 का 9025 लिखेंगे। अब कितना सुनना है, 1 2 3 4, तो ये 4 शून्य के आधा क्या होगा, 2 शून्य। क्या क्या हम जानते हैं स्क्वायर में ये 2 शून्य, 1 शून्य होगा तो 2 शून्य हो जाता है, 2 शून्य होगा तो 4 शून्य हो जाएगा, 3 शून्य होगा तो 6 शून्य हो जाएगा। तो ये तो हमें समझ में आ गया है। अब 9500 में ये हो गया, लेस किया तो 2096284 आया। अब देखिए 9500 को अगर 2 से गुना करेंगे तो सीधी बात है 9500 को 2 से गुना करेंगे तो 9 दूनी 18,500 का 1000 मतलब 19,000 होगा। अब 19,000 से कितना बढ़ जाएगा, देखो 19 अगर है, यहाँ 209 है, तो हम जानते हैं 19 दसे तो 190 होता है, ठीक है, 190 होता है। लेकिन अगर हम ये भी जानते हैं 109 का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो बड़ा भारी भरकम होगा, क्या कि इसके 109 का तो स्क्वायर करना है ना, मतलब अगर हम 110 लेते हैं तो उसका भी स्क्वायर करेंगे तो बड़ा भारी भरकम होगा, इसलिए एक घर कम हो जाते हैं। तो हम 109 ले लिया सेफली। अब 109 को अगर 19,000 से गुना करेंगे तो ऐसे हम गुना करते हैं, तो सिंपली गुना किया, क्या हुआ, 19 नवा 171 का 71 लिखा, एक बचा, 19 से कम 19 और एक 20, 207 हुआ, तो 2071। और देखो हमने क्या किया, इसके 2 शून्य डाल दिए, ठीक है। अब उसके साथ हमें जोड़ना है 109 का स्क्वायर। 109 का स्क्वायर कैसे हम करते हैं तो ज़रा हम देख लेते हैं। 109 का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो ये होगा आपका 109 इंटू 109। 109 को अगर 109 से गुना करेंगे तो इसका भी आप जरूर जानते हैं, ये पूछा क्या जाता है, 100 से कितना ज़्यादा है, 9 ज़्यादा है। ये भी 100 से कितना ज़्यादा है, 9 ज़्यादा है। अब पहले 9 9 को हम गुना करते हैं, जैसे यहाँ की गुना किया था हमने 81 लिख दिया। अब देखिए 109 यहाँ है और यहाँ कितना ज़्यादा है, 9 ज़्यादा है। 109 के साथ 9 जोड़ दिया तो 118 ये लिख दिया, बस 109 का स्क्वायर हो गया। ये विधि देखिए इतनी बार हो गया कि मैं इसको अब बताने का ज़रूरत ही नहीं समझता, कि अब तो लगता है कि आप लोग इसको ज़रूर जानते हैं, ठीक है। अब उसके बाद जो है हम क्या करते हैं, इन दोनों को जोड़ते हैं तो होता है 2082881। अब इसको इससे घटाते हैं तो फिर 2 3 4 5 6 7 8, हाँ, तो ये होता है 13403। अब देखिए हम देखिए 9500 तो यहाँ हो गया था, 109 यहाँ हो गया है, तो क्या हुआ, हम जानते हैं 9609 हुआ। क्यों हुआ ये देखिए 9500 था और उसके साथ अगर हम 109 जोड़ेंगे तो कितना होगा, 9609 होगा। तो इसको 2 से गुना करके -1 माने उसके बाद वाला घर क्या होगा वो जानने के लिए तो होगा ये 19217। अब देखिए 19217 है, यहाँ 13 है। 13 का मतलब क्या है, हम जानते हैं कि 19 अगर है, 19 का अगर हम करते हैं तो कितना होता है, 19 का देखिए 7 में करते हैं तो ये बहुत ही करीब हो जाता है, तो हम इसको 0.69 ले रहे हैं। 0.69 लिया या 0.7 भी लेते तो बहुत ज़्यादा आपका ये प्रॉब्लम्स नहीं करता, चूंकि ये अप्रोक्सीमेशन की मैटर है।
तो यहाँ पे करने के बाद मैं यही बोलूँगा, आप लोगों से गुजारिश करूँगा कि कितना भी संख्या हो, अगर आपको देखने में डर लगता, हमें डर लगता है कि इतना होगा, हम देखते हैं कि बड़े आसानी से हो सकता है। अब चलिए जब जाते जाते दो संख्या का भी कर लेते हैं, क्या कि दो संख्या में थोड़ा सा रूल्स में हल्का सा डिफरेंस है। देखिए 39 है, 39 का स्क्वायर करना है तो हम जानते हैं कि 6 6 36 हो तो हम जानते हैं। अब देखिए 3 बच गया, अब 3 हम जो जानते हैं 6 है तो मतलब पॉइंट में ही जाएगा, तो हम क्या करेंगे, पहले 6 को 2 से गुणा करेंगे 12। यहाँ पर देखिए -1 हम नहीं करते हैं, यहाँ पे हम -1 नहीं कर रहे हैं, तो हमने क्या किया, 6 दूनी 12। अब 3 को हम क्या करेंगे, 12 से डिवाइड करेंगे तो 3 चौके बाद 1/4 होगा, मतलब 0.25 होगा, तो 6 + 0.2 6.25। देखिए ये जो है, फिर बोलता हूँ, ये 0.25 की जगह मैं जानता हूँ ये 0.24 होता है। तो मैं भी बोला कि डेसिमल के बाद 0.01 का जो डिफरेंस होता है वो एक्यूरेसी में आपका कोई प्रॉब्लम नहीं करता है। तो चलिए यहाँ तक मैं आशा करता हूँ कि ये चीज़ अगर आप कुछ बार प्रैक्टिस कर लेंगे, नए नए संख्या को लेके आप इसी विधि से करते जाएंगे, तो यार 1 या 2 दिन के प्रैक्टिस में ये आपके खून में चला जाएगा। और जान लेना दोस्त, आपके अप्रोक्सीमेशंस का, चूंकि ये मैंने पहला पार्ट दिया अप्रोक्सीमेशंस का, मैं इसके आगे हर 2 दिन के बाद में कुछ ना कुछ देता रहूंगा। तो अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि थोड़ा सा हटके dd academy का हर जो चैप्टर होता है थोड़ा दूसरे से हटके होता है, और मैं अपने तरीके से बताने की कोशिश करता हूँ, और आप लोगों में से बहुत लोग इसे पसंद भी करते हैं। और कहीं ये रियलिटी में जो एग्ज़ाम देने के लिए जो ज़रूरतें होती है उसके करीब से गुजरता है। तो चलिए, आप लोगों ने वक्त दिया, इसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।